मुराद नगर में शम्शान में कब्रगाह मौत की छटने माढ डाला प्रश्टाचार भारी जिन्दगी हारी अगर अधिकारिया कोई भी समझ हो है आपनी जो है अच्छा निवादा दो तो ये हाथसा हो दिवादा जो भी रिस्पॉंसिबिलिटी पुरी फिक्स की जाएगी जिस भी सतर का अधिकारी है ठेकेदार है अगर पालिका के जो अधिकारी इंवाल्ड है जी हाँ प्रस्टचार भारी जिन्दगी हारी हम बात कर रहे हैं मुराद नगर हाथसे की जिसमें अब तक मरने वालों की संख्या 24 हो चुकी है मामले के चार आरोपियों में से तीन को पुलिस ने गिरफतार भी कर लिया है दरसल कल मुराद नगर के गाओं में अंतिम संसकार करने गए लोगों के उपर लेंटर गिरने से ये दरदनाख हाथसा हुआ हाथसे में कई लोग गंबी रुप से जख्मी हुए इस साथ लेंटर गिरने से ये दरदनाख हाथसा हुआ हाथसे में कई लोग गंबी रुप से जख्मी हुए इस साथसे के पीछे लापरवाई को वज़े मानते हुए नगर पाले का ई-ओ निहारिका सिंग जूनियर, इंजिनियर, सुपरवाईजर और निर्मान करने वाले ठेकेदार अजे त्यागी के खिलाव गएर इरादतन हत्या का केस दर्श किया गया वहीं पुलिस ने तीन आरुपियों निहारिका सिंग, चंद्रुपाल, आशिश को गरपतार भी कर लिया है हलाकि अभी भी आरुपी ठेकेदार अजे त्यागी फरार है इसके अलावा राश्पती रामना कुविंद और पी-एम मुदी ने भी हाथसे को लेकर दुख जाहिर किया सी-एम योगी ने हाथसे पर दुख जाहिर किया साथी मामले में सक्त और तेजी से जाच के आदिश दिये हैं इसके अलावा सी-एम योगी की तरफ से वरने वालों के परिवारों को आर्थिक मदद का भी ऐलान किया गया है ब्रितकों के परिजनों को दो-दो लाक रुपे की साहता राशी योपी सरकार की तरफ से दी जाएगी ब्रिश्टचार भारी, जिन्दगी हारी और अब होगी कारवाई गिरफतारियों का सिलसला शुरू हो गया है एक आरोपी ठेकेदार अजे त्यागी अभी भी फरार बताय जा रहा है मुराद नगर हाथसे में 24 लोगों की मौत के बाद जाँच में और आई तेजी पुलिस ने अब तक 3 आरोपियों को गिरफतार कर लिया है ईयो निहारेका जेई भी गिरफतार कर लिया है किस-किस की हुई है गिरफतारी तस्वीरों में देख लीजे उन चेहरों को नगरपाले का ईयो निहारेका सिंग की गिरफतारी हुई है जूनियर इंजिनियर चंदरपाल की भी गिरफतारी हो चुकी है तो कुल मिलाकर अब तक 3 गिरफतारिया हुई है दो गिरफतारों के बाद अब बात करें तीसरे चेहरे की वो भी हम आपको दिखाएंगे बताएंगे अभी फिलाल ठेकेदार की गिरफतारी नहीं हो पाई है जिसको लेकर पुलिस की टीम जगे जगे दविशते रही है तीसरे आरोपी सुपरवाइजर आशिश को भी गिरफतार के लिया गया है ठेकेदार अजे त्यागी इस घटना का चौथा आरोपी फिलाल फरार चल रहा है उनाद नगर में खट्चा हुई थी उसके सबमन में उनाद नगर थाए पर फाईयर पंजी करेश हुई थी उसमें तीन लोगों को जिसमें ई-ओ निहारिका सिंग है जूनियर इंजिनियर चंदरपाल और आशिर सुपरवाइजर इन तीनों लोगों को गिरफतार किया गया है और जेल में जारा है आगे ची विजिक कारवाइज रखी जाए इस खबर पर और दी जानकारी के लिए जुड़ गए हैं जी मीडिया समवाता राहूल मुश्रा मारे साथ राहूल वरस्टचार भारी जिन्दगी हारी और अब भारी है कारवाइज की तीन आरुपी गरफतार कर लिए गए हैं ठेकेदार फरार बताय जा रहा है क्या अपड़िट सा रहे हैं अब देखे आपने सही काकि वरस्ट चार यहां पर भारी है वरस्ट चार भारी है उसी की वज़ह से यहopen देखा जाए В कि इतना बड़ा हैशा यहां पर देखने को मिला जिसमें की तकरिभाएं 24 लोगों की जो आफिसियल फिगर है 24 लोगों की यहां पर मौत हो गिए और कई लोग अभी भी जिंद्गे और मौत की जंग जिल रहे हैं वहाँ पर सिदे तोर पर यह दिका है तीन लोगों के अभी यहाँ पर गिरफतारी की गई है योगी जेई की और जो प्रवाजर की यहाँ पर गिरफतारी की गई है क्योंकि F.I.R. दर्ज किया गया था और यहां पर F.I.R. दर्ज करने के बिना पर ही यहां पर तीन लोगों की गिरफतारी की गई है लेकिन जो मुखे आरोपी यह दि कहा जाए जो ठेकदार है वह भी अभी कहीं सीधे तो और पर लापता है मुखे आरोपी यह दि ठेकदार की यहां पर गिरफतारी होती है तो ठेकदार से आखिर में पता चलेगा कि कौन-कौन लोग इसमें संलिप्त रहे हैं और क्योंकि तीन लोगों के यहां पर फ्रूरी तो फंतारी तो हुई है लोगों के अलावा और भी और कौन कौन लोग इसमें पर इसमेनों स्म tiny राइं कौन बड़े जो जो इसमें कुछि यों इयों और जे-ई और सुपर्वाजर के ही बना पे पूरा को पूरा करे नहीं हु करवाया था उसके साथी साथ दूसरी बात कहा जाए कि उसके और विकारियों को यहां पर समिख्षा करना चाहिए कि ठेकदार यह दूसरी जगपė काम करवाया है तो उसमें किस घ्रवक्टा का इस्तेमाल चिया है अभी पिलाल ये दिका जाए कि तीन लोगों की गिरफतारी तो यहां पर कर ली गई है लेकिन जो पूरी की पूरी एक चेन है जो इसमें सनलिप्त कौन कौन लोग थे इन सबी चीजों को अभी यहां पर आना अभी बाकी है जनकारी यहां पर आनी बाकी है लेकिन ये दिका ज विकारियों की जो मिली भगत है उसका पूरा का पूरा ये परड़ाम रहा है कि इस तरीके की इतना बड़ा हाथसा यहाँ पर देखने को हुआ है। लेकिन ये गायल हो गए और इसके बाद में इनका जो इलाज है वो एमम जी अस्पाताल में चल रहा है इनसे बात करते हैं कि अखरकार किस तरह से ये पूरा हासा हुआ था अधम सिंगी ये पूरा हासा कैसे हुआ आप उस वक्त क्या कर रहे थे और ये बताया जा रहे कि वहा अधम जी नहीं बुलाया था सब्सक्राइब कोई समझेना पाया कि ऐसे भी हो जाया एक दम गिरा आपके साथ कितने और लोग साथ में थे खुछ तो लेंटर के नीचे थे चालिस पचाश कुछ बीस थी साथ में बाहर की साइट था कब तक रहे वहां पर आपकर आपकर एक लैंटर है वो आपकर नीचे गर जाता है काफी लोग उसके नीचे दबे हुए था था मैं थोड़ा साइड में था मस्मेरी गर्दनी बाहर निकल लिए तो यह कब बन के तयार हुआ था इसके वारे में कोई जानकारी है इसके जानकारी नहीं है महां कही दिन से तो बना कुमार कोर्ड जी मीडिया गाजिवाद तो आपने सुना एक घायल दर्द कबाया कर रहा है और उस वक्त जो इभीशन हादसा हुआ उसका चश्पदीब भी है ऐसे में वो इस सवाल कर रहा है कि इस हादसे के लिए कौन कौन जिम्मेदार है इसमें जाच होनी चाहिए तीन चार की जड़े किस हद तक मजबूत हैं रहू मिरुटर लगातार बने हमारे साथ रहूल इस हादसे के सामने आने के बाद अबрь ये सवाल सामने आएगा कि सरकारी ठेकों में जिस तरह से मलائک हने का काम किया जाता है पर लगवन लगाने का वग्त आ गया है जल्दी इस पर पहली गटनानी है मुरादनगर में या कई एक जगों पे इस तरीके के हाथ से देखने को मिले हैं और इसमें सीधे तोर पे सरकारी तंत्र में A to Z उपर से लिए करके और नीचे तक लोगों की सनलिपता होती है और यही कारण है कि इस सनलिपता की वज़े से ही इस तरीके का न इर्माड कारे होता है और यहां आखिर में क्योंकि तीन लोगों की यहां पर फिलाल तो यह दिका जाए कि पौरी तोर पे क्योंकि प्रथम देश्टिया देखा जाए तो इन लोगों की देखरेक में यहां पर कारे होता है लेकिन क्या यही लोग की सनलिपते यह एक बड़ है इन सभी चीज़ों को यहां पियांच करना जरूरी है और आप coisas की चीज़ों की जाच करना इहां सबसे ज़रूरी है और इसमें आखिरे नीस को कॉन जायरों कि अधिकर रंखर और साइट करते हैं घ्रण इस घटा के मते नज़र तो ये भी कहा जासता है कि सब कुछ लगता है कि फाइलों में कर दे जाता है कागजों में किया फिर इती श्री कर लिए अपनी जिम्मेदारी से मॉनिटरिंग करने वाला कोई नहीं है जो प्रमुख नाम सामने आ रहे हैं मुख्यारूपी की तौर पर उनके कंदों पर बड़ी जिम्मेदारी होती है मॉनिटरिंग नहीं की होगी सब कुछ कागजों में समटके रहे गया होगा बस जोड़ तोड़ और जोगार तंत्र ज़रूरा Yeah ज़रूर सभी सीधे तोर पे दिखा ज़ाये कि आप सुपर्वाइजर को ठाते हैं जैई को अटाते हैं यो को ठाते हैं लेकिन आखिर में उन लोगों का क्या जो उनकी की यहां पर जिम्यदारी होती है कि इनके उपर क्रॉस चेक यहां पर किया जाए कि आखिर में क्या वहां पर समान बन रहा है क्या किस तरीके का वहां पर प्रयोग मेट्रियल्स का वहां पर किया गया है क्या गुणवक्ता जो मानक है उस मानक के अनरूप वहाँ पर प्रयोग किया गया है कि नहीं किया गया है इन सभी चीजों की है देखना यहोगा कि आकर में जो बड़े अधिकारी हैं उनके उपर किस तरीके से यहां पर काम करना है और इन सभी गुडवक्ता के साथ में आपको काम करना होता है लेकिन जमीनी हकीकत पर यह दिदेखा जाया तो उसके ठीक इतर इस तरीके का वहाँ पर मानक को धत्ता बताते हुए वहाँ पर काम कराया जाता है जिसके पल सरूप यह दिदेखा जाया तो मुरादनगर जैसी घटनाएं यहां पर घटित होती है जिसमें की खराब बिल्डिंग मैटरियल का य जाल उम्मेद की जाने चाहिए कि जी उत्तर प्रदेश उत्तर इस हाथसे के मदे नज़र जो सवाव सामने रख रहा है उसके मदे नज़र जल्द ही कोई बड़े फैसले जल्से जल्द लिये जाएं बने रही हमारे साथ अगर हम सरकार की बात करें तो गाज़बाद हाथस मेरट और आईजी देंज मेरट को मौके पे जाकर इस पुरी घटना की रिकोर्ड देने के लिए मैंने पहले ही आदेश कर दिया है जिससे इस दुखत घटना के पीछे के कारणों को जाना जा सके और इसमें जम्यदारों की जवाब देई भी सुनिश्चित की जा सके और र ही है हर संभव सायता उन पीडित तरिवारवानों को राजी सरकर करेगे